नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपनी चैनल RPS समाचार में तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वक्त की कुछ खास कबरों के साथ दर्दी पर उगने वाला सबसे ताकतवर फल जितना हो सके खाने की कोशिश करें और अपने को स्वस्त बनाएं जानी कैसे होती है ये खेती दर्दी पर उगने वाला सबसे ताकतवर फल आपको बताएंगे जानी कैसे होती है इसकी खेती ये फल जितनी जादा फायदेमंद है उतना ही जादा कीमती है इस फल को लोग खरीदने में कत्राते हैं जो कि हमारे स्वास्त के लिए बहुत ही लाबदायक है पोशक तत्वों से भरपूर ये खादे पदार्थ न केवल आपको लंबा जीवन देते हैं बलकि लंबे समय तक आपको सेहत मन्द भी रखते हैं एक करने के लिए एवोकेडों के बीजों से नर्सरी में पौदे तयार करके व sprechen की जाती है 我們 के लिए counting नर्सरी तयार करने के लिए बीजो को पॉलिथिन बैग और नर्सरी बेट पर सीधे तोर पर भुवाईं के लिए इस्तमाल कर सकते हैं नर्सरी में आइवोकाडो का पौदय को तयार होने में 6-7 महीने लग जाते हैं इसके बाद आप इन पौदों की खेत में रोपाई कर सकते हैं स्वस्त भोजन शरीर और दिमा दोनों के लिए बहुत फायदिमत है जब हम अच्छा खाते हैं तो हम अच्छा महसूस क करते हैं तो हम जादा खुश रहते हैं यह आपको लंबी उम्र देता है धरती पर उगने वाला सबसे ताकतवर फल जितना हो सके खानी की कोशिश करें अपने आपको स्वस्त बनाएं जानी कैसे होती है यह खेती साथी आपको बता दे कि इस फल का रेट ही मार्केट में अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं इसके बढ़ती मांग के कारण और भी जादा इसकी कीमत बढ़ती जा रही है फिलार के लिए बस इतना ही मिलते हैं इसी प्रकार की अगली बड़ी ख़बर में तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए RPS समाचार इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं